हेलो गाइज, वेलकम बैट टू असान हैना डॉट कॉम, I am Nima Dobrial गाइज, अगर आपको हमारी वीडियोज अच्छे लगती हैं, तो आप उनको लाइक कीजिए और आप उन पर कमेंट भी कर सकते हैं गाइज, अगर आप चाहते हैं कि आपको हमारी वीडियोज फ्यूचर में इमेल के थू मिलती रहें, तो आप हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर सकते हैं, प्लस आप हमसे फेसबुक और ट्विटर के थू भी जूड सकते हैं, और प्लस आप हमसे ब्लॉگर के थू भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमारे साइट पर विजिट कीजिए हमारे साइट है www.asanhenna.com वहाँ पर आपको हमारे सारी वीडियोज series wise available होंगी हमने last lecture में किया था entries related to wet अब उसी lecture को revise करते हुए हम mainly करेंगे wet हमारा होता क्या है? wet means value added tax means जो भी value add होती है किसी भी goods पे वो हमारा value added tax value added tax mainly हम interstate sales के case में करते हैं sorry interstate sales के case में करते हैं means interstate sales means state के अंदर जो भी हमने sale की है like हम हर्याना की अंदर अंदर like हिसार में हिसार में और कैथल में sale कर रहे हैं वो हमारी है wet means value added tax ये आपका एक state से दूसरे state नहीं होता ये आपका state के अंदर ही होता है अगर आप देखिए कोई भी tax है वो हम mainly क्या बोलते हैं ये tax तो government के पास जाएगा अब wet भी ये type का tax है कौन सा tax है? value added tax तो ये भी हमें government को pay करना होता है हम sale करने की time पे तो हमको ये receive होता है बट हमें ये future में government की account में deposit करवाना होता है इस wet को क्योंकि जो भी हमारा wet होता है या जो भी हमारा tax होता है वो हमारी mainly government की income होती है तो इस से related हम entry क्या पास करेंगे? जिस time पे हम value goods को purchase करेंगे उस time पे हमारी क्या entry थी? cash और bank और debtor account sorry purchase की time पे क्या थी? sale की time पे cash और bank और debtor account debit to sales account to central sales account अब अब उसी अगर wet को हम pay करते हैं अगर हम उसी wet को हमने pay किया है further तो हमारी क्या entry होगी? पहले तो purchase की time पे entry पास आउट करेंगे purchase की time पे क्या थी? purchase account debit to purchase account debit wet paid account debit to cash और bank और credit account debit अगर हम उसी wet को collect करते हैं sale की time पे तो ये entry reverse हो जाएगी क्या होगी? cash account debit या bank account debit या debtor account debit to sales account to wet collected अब अब इस wet को अगर हम government को pay करते हैं government को pay करते हैं तो इस से related हम क्या entry पास करेंगे? अगर जो हमारा collected wet है पहले तो ये देखेंगे इनकी बीच में कितना difference है? अगर इनकी बीच में difference हुआ तो government को pay करेंगे अगर wet collected अगर हमारा wet paid account ज्यादा है wet collected से तो तो हम उस balance को carry forward करेंगे अगर उल्टा है, अगर हमारा wet paid account कम है wet collected account से तो हम उसको government को pay करेंगे तो पहले तो इनकी बीच में difference देखेंगे? क्या है? तो सबसे पहले इनके भी adjustment करेंगे wet paid के बीच में और wet collected के बीच में तो इससे related हम क्या entry पास करेंगे wet collected account debit to wet paid account अगर हम government के account में deposit करवाते हैं wet को तो हम इससे related के entry पास करेंगे wet collected account debit में जो हमने wet collect किया था वो उस time पे हमारी income थी sale करने के time पे अब जब हम government को उसको pay out कर रहे हैं तो वो हमारी लिए loss होगा तो इस account को हम debit कर देंगे wet collected account debit to cash account इसको हम credit करेंगे क्योंकि हमने cash को दिया है वो government को receive हुआ है तो ये account हमारा credit हो जाएगा अब हमारा wet का topic भी clear हुआ Okay guys, keep learning उन्याई